हेलो गाईज, वेलकम टू दा एजुकेशन कम्मुनिटी, आज स्पीड मैच पार्ट फिप्थ, कवर करने जा रहा है स्क्वाइर रूट, सबसे पहले स्क्वाइर रूट समझने से पहले, मैं यह मान के चलूँगा कि आपको एक से लेके दस तक के स्क्वाइर आते हैं, फिर समझेंगे, फिर डारेक्टली हम कोश्चन सौल करने लगेंगे, पहले आप इन डिटेल पहला कोश्चन समझे, स्क्वाइर रूट फाइंड करने आए, तो आपको क्या करना है, पहला कोश्चन है, 3824 का स्क्वाइर रूट निकालना है, 3824 का स्क्वाइर रूट निकालना है, पहला स्टेप क्या है, आपको दो-दो डिजिट के पेर बनाने हैं, दो-दो डिजिट के पेर बनाने हैं, पेर स्टार्ट करने हैं, कहां से बनाना, राइट से, राइट से आप दो डिजिट के प पेर बना है राइट से आपको राइट हैंड से आपको पेर बनाना है स्टार्ट करना है दूसरा इस्टेप आपको क्या करना है चेक करना है लास्ट डिजिट चेक करना है लास्ट डिजिट तो इस नंबर की लास्ट डिजिट क्या है फोर फिर आपको यह देखना पड़ेगा कि 4 किस number का square की होता है 4 किस number का square की last digit होती है तो 2 square क्या होता है 4 एक तो 2 की और 8 square is also 64 इसकी last digit क्या आती है 4 तो या तो number की is square root के number की last digit 2 होगी या फिर 8 होगी या फिर 8 होगी अब बात करेंगे इस इस प्यार से तो हो गई बात अब बात करेंगे इस वाले प्यार की अब देखेंगे 38 38 किंदो नंबर के बीच का किंदो नंबर के स्क्वाइर के बीच का नंबर है किंदो नंबर के स्क्वाइर के बीच का नंबर है तो 38 एक तो 6 स्क्वाइर क्या होता है 36 से बड़ा बट 7 स्क्वाइर मतलब 49 से छोटा है 7 स्क्वाइर मतलब 49 से छोटा है तो हमें कौन सा नंबर कौन सा लेना है हमें नंबर लेना है छोटा वाला हमें नंबर लेना है छोटा वाला क्या लेना है नंबर 6 कौन सा नंबर लेंगे 6 छोटा वाला हमें सा इस यह जो नंबर आएगा इस नंबर के से यह नंबर आएगा इस रेंज में इस नंबर से करें है कि इसक्वायर क्या होगा इस नंबर से छोटा नंबर क्या होगा 36 तो वह किसका स्क एस यह लेंगे चोटा वाला नंबर हमे क्या लेंगे 60 या तो हांसर क्या होगा आप 62 या 68 अब एक और स्टब बचाय स्मया fire answer क्या होगा 62 या 68, तो 6 का multiplication करें, 6 का multiplication करें, आप consecutive number में, 6 के consecutive number 6 का consecutive number क्या आगए? 7 तो 6 का multiplication आप 7 में करेंगे, तो क्या आजाएगा? 42, अब check करें 42 और 38 38 क्या है? 42 से छोटा, 38 क्या है? छोटा, 38 छोटा है तो second digit क्या आएगी? छोटी, तो answer में क्या लेना है 6 और छोटी डिजिट क्या है 2 अंसर क्या होगा 62 अब यहां तक समझ लिया तो आप directly use करेंगे पहले pair बना लिए right से दो-दो के pair बना लिए last digit क्या है 4 last digit क्या है 4 तो two square 4 होता है और 8 square 64 होता है two square 4 होता है और eight square 64 होता है तो यहां तो आएगा या फिर 4 आएगा अब बात करें फर्स्ट डिजट की 27 27 किन दो नंबर के बीच में आता है 5 और 5 स्क्वाइर और 6 स्क्वाइर की बीच में आता है 27 हमें लेना है कौन सा छोटा वाला तो हम कौन सा लेंगे 5 या तो आन्सर 52 है या फिर आंसर 58 है फाइब का मेल लेकेशन कौन स्झेक JUL अनंबर में करेंगे 5 का मेल लेकेशन 6 में है तो आंसर क्या या 30 है quantidade 27 30 से छोटा है तो कौन सा वाला नंबर लेंगे छोटा वाला तो आंसर क्या जाएगा 52 answer क्या आजाएगा 52 8464 pair बना लिए last digit देखी 4 एक तो 2 का square 4 होता 8 का square 64 last digit 4 second step 84 84 किन दो number के बीच में आता 84 आता इन दो number के बीच में इन दो number के square के बीच में तो हमें कौन सा लेना इससे छोटा बाला तो हम कौन सा लेंगे 9 9 ले लिया है या तो 92 answer है या फर 98 answer है या तो 92 answer है अभी चेक करने के लिए answer 92 या 98 है 9 का multiplication consecutive digit में किया 9 का multiplication 10 में किया तो answer क्या 9 84 क्या है छोटा 84 90 से छोटा है तो answer कौन सा लेंगे छोटा बाला मतलब 92 answer क्या होगा 92 square root पहला step क्या होगा pair बना लिया पहला step क्या होगा pair बना लिया right से 6 एक तो 4 square 16 होता है 6 square also 36 last digit क्या आती है 6 90 94 square 16 16 और 25 के बीच में आता है 90 4 और 5 के बीच में 4 square और 5 square के बीच में तो हमें कौन सा बाला है नंबर का square लेंगे छोटा बाला मतलब 19 से 100 चोटा किस का square होता है 4 का square 16 तो 4 लिया या तो answer 44 है या फिर answer 46 है 4 का multiplication consecutive digit में किया 4 and 2 5 20 90 20 से क्या है 90 चोटा है तो नंबर कौन सा लेना है चोटा वाला तो answer क्या है गा 44 answer क्या है गा 44 5th question 1024 का square root पहला step pair किया पहला step pair किया दूसरा step 4 last digit क्या है 4 तो answer क्या आएगा या तो 2 2 square 4 और 8 square 64 2 या फिर 8 चेक किया 3 square क्या होता है 9 तो 9 चोटा वाला लेंगे इसके बीच में आता है 3 square 10 किसके बीच में आता है 3 square और 4 square के बीच में नंबर कौन सा लेना है चोटा वाला तो यहां से क्या लिया चोटा 3 क्या तो 32 या फिर 38 तरीका multiplication consecutive to digit में किया 3 into 4 12 ये नंबर क्या है चोटा है 12 से चोटा है ये नंबर तो answer क्या आएगा चोटा वाला 3 32 answer 32 answer छटा 2116 2116 दोनों नंबर का पेर बना लिया पहले पेर का बना लिया फिर लास्ट डिजिट जैगी लास्ट डिजिट क्या है 6 लास्ट डिजिट क्या है 6 4 square is 16 6 square is 36 4 square is 16 6 square is 36 21 21 किसकी रहन में आता है 4 square 16 5 square 25 4 और 5 की रहन में आता है हमें कौन सा नंबर लेना है छोटा वाला तो हमने कौन सा ले लिया 4 4 into 5 4 into 5 is 20 4 into 5 20 अब 21 20 से बढ़ा है 21 बढ़ा है 20 से तो नंबर कौन सा लेंगे बढ़ा वाला 46 answer 46 answer 7 question 47 6 1 4 7 6 1 पेर बना लिए दो दो नंबर के दो दो नंबर के पेर बना लिए लास्ट डिजिट देखी 1 1 square is 1 9 square is 81 लास्ट डिजिट बना आती ये दोनों में तो 109 47 47 किन दो नंबर के square के बीच में आता है एक तो 7 square sorry 6 square is 36 6 square 36 और 7 square 49 के बीच में क्या आएगा आपका 41 आएगा 47 आएगा तो आपको छोटा वाला नंबर का square लेंगा छोटा वाला मतलब 6 61 ये पर 69 6 का मल्टिप्रिकेशन 7 में किया consecutive नंबर 42 47 42 से बढ़ा है 47 42 से बढ़ा है तो आउसर क्या बढ़ा वाला लेना है आउसर में लास्ट डिजिट के आएगी बड़ी वाली तो आउसर के आएगा 69 इट्ट कोश्चिन 5 9 2 9 5 9 2 9 का स्क्वाइर रूट निगालना है पहला स्टेप क्या होगा पेर बना लिया है दूसरा स्टेप 3 स्क्वाइर इस 9 7 स्क्वाइर इस आलसो 49 3 स्क्वाइर इस 9 7 स्क्वाइर इस आलसो 49 59 59 8 to 8 स्क्वाइर 64 7 स्क्वाइर 49 और 8 square 64 के बीच में आता है, में कौन सा लेना चोटा वाला नंबर का square, तो 7 ले लिया, तो 73 है और 77 है, 7 into 8, 7 into 8 56, 59 56 से बड़ा है, तो answer में कौन सी डिजट लेनी है, बड़ी वाली है, तो 77 answer, 77 answer 9th question, 9409 का square root, 9409, पहला step pair बना लिया, दूसरा step last digit चेक की, 3 square is 9, 7 square is 49, 94 किन 2 square के बीच में आता है, एक तो 9 square 81 और 10 square 100, हमें कौन से नंबर को लेना है, 94 से कम बाला, 94 से कम बाला, 9 square 81, 9, 93, 97, 9 into 10, 9 into 10 किया, तो कितना जाया है, 90, 94 90 से बड़ा है, तो last digit कौन सी होगी, बड़ी वाली, तो answer क्या आएगा, 97, 97, answer क्या आएगा, 97, 10th question, 4, 3, 5, 6, 4, 3, 5, 6, 4, 3, 5, 6, पहला step क्यों होगा, पेर बना ली है, दो दो नंबर के, पेर बना ली है, दो दो नंबर के, दूसरा step, last digit, last digit क्या है, 6, 4 square is 16, 6 square is 36, 4 square is 16, 6 square is 36, हमें कौन सा नंबर लेना है, छोटा वाला, तो हमने कौन सा लिया, 6, 6, या तो 64 है, फिर 69, 6 का multiplication, कौन सी होटेव डिजट, 6 का multiplication, 7 में किया, तो answer क्या है, 42, 43, 42 से बढ़ा है, 43 बढ़ा है, तो मतलब, कौन से digit लेंगे, बढ़ी वाली, second digit क्या होगी, बढ़ी वाली, तो answer क्या है, 66, answer क्या है, 66, क्या है, बढ़ा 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 है, बढ